सत्ते पे सत्ता रीमेक से दिपिका पादुकोन और केट्रीना कैफ का पत्ता किसने साफ किया क्या रितिक रोशन आनन देल रोय के साथ कोई फिल्म कर रहे हैं सत्ते पे सत्ता किस हॉलिवुड फिल्म का रीमेक है क्या इस फिल्म में सदी के महनायक अमिताब बच्चन भी काम कर रहे हैं? नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों फरा खान और रोही शेटी सत्ते पे सत्ता रीमेक की तयारी कर रहे हैं फिल्म के कास्टिंग को लेकर लगातार कोई ना कोई नाम सामने आता ही रहता है फिल्म के लिए शारुक खान, दिपिका पादुकोन, केट्रीना कैफ के नाम तो सामने आ चुके हैं लेकिन अब फिल्म के लिए रितिक रोशन और कृती सेनन का नाम फाइनल माना जा रहा है फिल्म की स्क्रिप्ट पर भी तेजी से काम चल रहा है In fact, रितिक रोशन ने हाल ही में माना की उनके पास सत्ते पे सत्ता रिमेक का ओफर है लेकिन अभी उन्होंने अपना अगला प्रोजेक्ट तैन नहीं किया है इसलिए वो अभी से किसी फिल्म का नाम नहीं तै कर सकते है तो वही सारा अली खान के साथ आनन देल रोई की अगली फिल्म में होने से उन्होंने साफ इंकार कर दिया रितिक रोशन ने कहा नहीं ये अफवा है आननल रोय ने फिलहाल मुझे किसी भी फिल्म के लिए अप्रोच नहीं किया है सत्य पे सत्य रिमेक की बात करें तो फैंस इस फिल्म को लेकर बेहद एकसाइटेड है इस रिमेक को फरा खान डैरेक्ट करने वाली है 1982 में आई अमिताब बच्चन हेमा मालनी की सूपर हिट फिल्म सत्य पे सत्य एक रोमेंटिक कॉमेडी थी ये साथ भायों की कहानी थी और मुखे तोर पर ये फिल्म भी हॉलिवुड फिल्म सेवन ब्राइट्स फोर्स सेवन ब्रदर्स की रिमेक थी फिल्म को इसके कॉमेडी और गानों की वज़े से खूब पसंद किया गया था दोस्तों अब जब इस सूपर हिट फिल्म का रिमेक बनने जा रहा है तो क्या अमिताब बच्चन भी इसमें काम कर रहे हैं? दरसल अमिताब बच्चन का हमें इस रिमेक में गैस्ट अपिरेंस देखने को मिल सकता है क्योंकि अमिताब बच्चन के विना इस सूपर हिट फिल्म का रिमेक तो अधूरा ही रह जाएगा तो फिल्म में उनका कैमियो तो बनता है वेल दोस्तों आप कितना एक्साइटेड है इस फिल्म के रिमेक को लेकर नीचे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और देखते रहिए हमारा चैनल बॉलिगराद स्टूडियोज